आज के वीडियो में हम बात करेंगे how to improve immune system. वैसे इसके ऊपर मैंने पहले भी कई बार वीडियो बना चुका हूँ, पर इस बार हम बात करेंगे Tulsi ka kadha से immune system को कैसे मजबूत किया जाए। अभी Covid-19 को देखते हुए आयुष मंत्रालय ने भी बहुत सारे उपाय बताए हैं, उसमें से एक है Tulsi ka kadha। जी हाँ, अभी के समय में यानी कि इस बीमारियों के दौर पे immune system बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है। हमारा immune system जितना मजबूत होगा, हम बीमारियों से उतने ज़्यादा ही बचे रहेंगे। जैसे Covid-19 अगर आप बात करें तो ये वायरस है, इसकी किसी प्रकार की दवाइयाँ नहीं निकल सकती, दवाइयाँ नहीं होता वायरस का। वैक्सीन हो सकता है, पर वो आपको सिर्फ बीमारी से बचने में मदद करेगा, बीमारी से बचाएगा नहीं। उसी प्रकार अगर आपका immune system ज़्यादा मजबूत होगा तो इस प्रकार किसी प्रकार का वायरस से डरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ना ही वायरस आपको कोई नुकसान पहुंचा पाएगा। तो हम सभी जानते हैं कि Tulsi के पत्ते हमारे स्वास्थ्य के लिए कितने ज़्यादा लाभदायक है, हमारे immune system को किस तरह से मजबूत करते हैं। रोज़ाना दो चार पत्ते खाने से ही हमारी immune system काफ़ी हद तक मजबूत होती है। पर आज की वीडियो में हम बात करेंगे Tulsi के पत्तों से काढ़ा कैसे बनाना है, घर में यानी कि किचन में मौजूद कुछ मसालों से ही काढ़ा बनाना है और किस तरह से बनाना है, इस वीडियो में हम जानेंगे आज। Tulsi के काढ़े की पुष्टि वैज्ञानिकों ने भी की है, पर यहाँ मैं आपको बता दूँ, वैज्ञानिकों के अनुसार Tulsi ka kadha से ज़्यादा फ़ायदेमंद Tulsi का अर्क होता है। जी हाँ, अर्क होता है, यानी कि Tulsi ka kadha से भी ज़्यादा फ़ायदेमंद Tulsi का अर्क होता है। Tulsi ka kadha भी फ़ायदा देता है, पर उतना नहीं जितना कि Tulsi का अर्क देगा। Tulsi ka kadha बनाने के लिए आपको बस करना इतना है कि एक गिलास काढ़ा बनाने के लिए एक गिलास पानी लें, उसमें 10 से 12 पत्ते तुलसी के लिए, 2 से 3 छोटे टुकड़े दालचीनी के लिए। इससे पहले मैं बता दूं, तो दालचीनी की अगर बात करूं तो दालचीनी के छोटे से टुकड़े खुद रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए काफ़ी है। वो आपको कैंसर जैसी बीमारी से बचाते हैं, स्वास्थ्य, अस्थमा सभी इसमें फ़ायदेमंद करेंगे। यानी कि आप दालचीनी के छोटे छोटे टुकड़े का उपयोग रोज़ाना कर सकते हैं, बट याद रखें कि कभी भी इसे सादा ना लें, यानी कि दूध में उबाल के लें या पानी के साथ उबाल के लें, पर कभी भी कच्चा ना खाएं, कच्चा या सादा ना लें, वरना इससे कैंसर होने की संभावना बनी रहती है। इसलिए दालचीनी का उपयोग कभी भी करें तो इसे हमेशा पानी या दूध के साथ या किसी में भी उबाल के या मिलाकर ही लें, ऐसे ना ही खाएं कभी भी। अगर बात करें काढ़े के, तो एक गिलास पानी ले, उसे पैन यानी कि बर्तन में रखें, बर्तन में उसे कुछ देर गर्म होने दें। जब वो उबलने लग जाए तो उसमें 10 से 12 तुलसी के पत्ते डाल दें और उसी में दालचीनी के टुकड़े भी डाल दें। अब इसे कम से कम 15 से 20 मिनट तक गर्म करें। पानी कम से कम आधा हो जाएगा। अब इसे निकाल लें और छान लें, बस आपका काढ़ा तैयार है। इस काढ़े को आप पी सकते हैं आसानी से, हफ्ते में 1 से या 2 बार आप कर सकते हैं। इससे आपकी immune system बहुत ही ज़्यादा मजबूत हो जाएगी। अगर immune system यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता हमारी मजबूत होगी तो कोई भी बीमारी से हम बचे रहेंगे। Covid-19 हो या इस तरह के किसी भी प्रकार के वायरस हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि अगर हमारी immune system मजबूत है तो बाहर का कोई भी बीमारी हमारा कुछ नहीं कर सकता।
अगर मैं बात करूँ Covid-19 की, यानी कि Corona virus से, तो इसके ऊपर मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ। मेरे हिसाब से बात करें तो अगर आप योग और इस तरह की कोई भी आयुर्वेदिक चीज़ों को अपनी दिनचर्या में शामिल करते हैं तो आप Corona virus से बचे रहेंगे। अगर Corona virus की बात करें तो ज़्यादातर इफेक्ट किसके दिया है, उसको जिस जो पहले से बीमारी से ग्रसित है, यानी कि उनको लगा है जो पहले से बीमारी से ग्रसित है। आप देख सकते हैं कि डेढ़ अरब आबादी में हमारी मृत्यु दर है सात हज़ार और संक्रमित लोग हैं अगर अढ़ाई लाख या तीन लाख भी, तो सोच लीजिए हमारी मृत्यु दर कितनी है, मात्र तीन परसेंट भी नहीं है। क्योंकि हमारी बॉडी अलग है, हमारी बॉडी में इस तरह के वायरस से कोई असर नहीं होता है, ज़्यादा असर नहीं है। और जो मरे भी है वो डायबिटिक पेशेंट है या किडनी पेशेंट, यानी पहले से जो बीमार थे, पर उन्हें भी बचाया जा सकता है अगर वो योग को अपनी दिनचर्या में शामिल कर लें या रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बना के रखें। अब बात करूँ तो Covid-19 में हो सकता है गंगा जल। जी हाँ, गंगा जल, हमारे गंगा जल जो जिसमें वैज्ञानिकों के द्वारा ही पुष्टि हुआ है, यानी कि साइंटिफिकली अप्रूव्ड है कि इसमें हैजा, मलेरिया और यहाँ तक कि प्लेग जैसी बीमारी जो कि कभी फैली थी उसको भी ये ठीक कर सकता है। हैजा जब फैला था उस समय भी गंगा जल बहुत ही काम आया था, हैजा ख़त्म होने के बाद जो विदेशों में जब ख़त्म हो गया था। चाहे तो आप इसका गूगल सर्च कर सकते हैं, गंगा जल में इस तरह के बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो पानी को कभी सड़ने नहीं देता और हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता भी है, हमारी immune system को मजबूत करता है। तो Covid-19 को भी ये ठीक कर सकता है, ये मेरे अपने विचार है। तो जब तक सरकार इस बात की गारंटी नहीं देती, यानी कि इस परमिशन नहीं देती गंगा जल की टेस्टिंग के लिए, तब तक ये कहना मुश्किल है। पर यहाँ एक बार बता दूँ, अगर आपको सिर्फ immune system मजबूत करना है, आपको खांसी है, सर्दी है, अस्थमा है, सांस की बीमारी है, फेफड़ों से जुड़े कोई भी बीमारी हो या कैंसर भी हो, तो भी आप गंगा जल को अपनी दिनचर्या में शामिल कर सकते हैं। एक एक ढक्कन गंगा जल रोज़ाना सुबह और शाम लें तो इससे आपकी immune system बहुत ही ज़्यादा मजबूत होगी। आपको कोई भी प्रकार की बीमारी हो, चाहे बुखार हो, सर्दी हो या खांसी हो, सूखी खांसी हो, कोई भी खांसी हो, आप ट्राई करके देख सकते हैं। खांसी तो एक छोटी सी बीमारी है, आप इसमें ट्राई करके देख सकते हैं, एक से दो दिन में आपको फ़ायदा देगा। अगर आपको सांस की बीमारी है तब भी आप गंगा जल को ट्राई करके देख सकते हैं। एक एक ढक्कन रोज़ाना यूज़ करें। गंगा जल में इस तरह के बैक्टीरिया पाए जाते हैं, यानी कि इतना अच्छे बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो हमारी बहुत सारी बीमारियों से हमें मुक्ति दे सकती है। बस हम कोशिश तो करें, आप गंगा जल का उपयोग ज़रूर करें और हो सके तो Corona virus से लड़ने के लिए भी, यानी कि अगर ऐसा कोई पेशेंट हो जो दवाई का यूज़ कर रहे हो, अच्छा बात है, बट आप गंगा जल का भी यूज़ करके ज़रूर देखें। गंगा जल और Corona virus को लेकर मैंने इससे पहले भी एक वीडियो बनाई है जो मैंने फरवरी में अपलोड की थी। ये अलग बात है कि प्लेटफॉर्म दूसरा था, जी हाँ, टिकटॉक पे बनाई थी, चाहे तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं।